प्रिजेपी के प्रवक्ता संबेत पात्रा इस्वक प्रेस कॉंफरेंस कर रहे हैं जहा है कि राहूल गांधी उनके परिवार के लोग और कुछ मुख्य मंत्री जैसे अशोक गहलोत भुपेश बगेल जी उनके परिवार से प्रियंका वाडरा ये सारे लोग आज सूरत जा रहे हैं राहूल गांधी के साथ और वहां पर अपील करने के नाम पर हुड़दंग क करने वाले हैं रस्ता रोको नौटंकी करो इस प्रकार का एक माहूल गुजरात में कॉंग्रेस पार्टी और राहूल गांधी जी का परिवार बनाने वाला है बंदुगण मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि आखिरकार ये हंगामा बरपाने की अवश्यक्ता क्या है आप सोच के देखिए जहां तक भारतिय जन्ता पार्टी का सवाल है हम कुछ प्रश्न राहूल गांधी और कॉंग्रेस पार्टी से पूछना चाते कि क्या ये हकीकत नहीं है कि राहूल जी आपने OBC अधर बैकवर्ड ग्लास जो हमारे पिछडे वर्ग हैं उस जाती में आने वाले हिंदुस्तान के तमाम लोगों के लिए आपने जाती सूचक शब्द का प्रयोग किया उन्हें आप चोर कहके आपने उन्हें संबोधित किया उन्हें गाली दी उन्हें अपमानीत किया और देश के कानून के अंतरगत जब केश चलता है तो स्वभाविक रूप से आज ढोल नगाडे के साथ ताम जाम के साथ अपने परिवार वालों के साथ और कुछ मुख्य म न्याय प्रनाली जो है न्याय पालिका जो है इंडियन जुडिशियरी उसके उपर प्रेशर डालना चाहते आपको अपील करना था ये तो एक लोकतांत्रिक अधिकार है आप हम हर कोई अपील में जा सकता है आपको यह अधिकार निचली अदालत ने दिया था और अपील कर करने के प्रक्रिया में एक ही वकील काफी होता है या आपके एक बैटरी ओफ वकील जाकर अपील कर सकते हैं किसी कोट में मगर वकीलों को अलग वकील तो अलग करेंगे अपना काम मगर वहां पर हुडदंग करने की मानसिक्ता के साथ अपने मुख्यमंत्री अशोग गहलो जी भुपेश, भगेल जी, प्रियंका, वाडरा जी इन सब को लेके जाके आप क्या करना चाहते हैं दूसरा हमें आश्चरी हो रहा है कि आपने OBC के लिए आपत्ति जनक शब्द का प्रयोग किया उन्हें अपमानित किया और अब यह आपकी धृष्टता है आप सोचके देख और कटे में नमक डालने का काम करना चाहते हैं यह OBC समाज के प्रती उनको जिस प्रकार से आपने गाली देने का काम किया है आज आप सूरत में जाकर जले में घी उनका दिल जल रहा है उस पर आप घी डालेंगे और कटे में नमक उनका जो घाव बना है आपके गाली से उस The kind of words that you have used for the OBC community. You are only going to augment the insult that you have thrown on the OBC community by going and staging this kind of protest in Surat. Our question is, are you trying to pressurize the Indian judiciary through these gimmicks of yours? Bandugan, मुझे आश्चर येस बाद का है, कि जहां तक राहूल गांधी और उनके परिवार का सवाल है, कोट ने उन्हें एक मौका दिया था, निचली अदालत ने, the lower court, उन्हें एक मौका दिया था कि राहूल जी आप माफी मांग सकते हैं. आपने OBC community के प्रती जिस प्रकार के आपत्ती जनक शब्दों का प्रयोग किया है, आप चाहें तो आप माफी मांग सकते हैं. राहूल ने कहा, मैं राहूल हूँ, मैं माफी नहीं मांग था, I am राहूल, राहूल does not say sorry, सच अरोगेंस, मैं राहूल हूँ, अरे राहूल ही तो हैं, यही तो हम शुरू से बोल रहे हैं, the two hours never go together, राहूल and responsibility, राहूल और जिम्मेदारी कभी एक साथ चलते ही नहीं है, मैं राहूल हूँ, इसलिए मैं माफी नहीं मांग सकता हूँ, क्यों, यह sense of entitlement क्यों है, इतना arrogance क्यों है, इस देश की अदालत में यह सुन्दरता है, इस लोकतांत्रिक देश में यह खूबसूरती है, कि किसी भी defamation case में अदालत आपको मौका देती है, अपने भूल सुधारने के लिए, the court gives you ample platform to rectify your mistake, अगर आपसे गलती हुई है, आप कहिए मिलॉड मुझे से गलती हुई है, मैंने OBC community का मजाग बनाया, उनके खिलाफ आपत्ती जनक शब्द का प्रयोक कर उन्हें अपमानित किया, मैं हाद जोड़ के माफी मांगता हूँ, जैसे आपने सुप्रीम कोट में कान पकड़ करके, हाद जोड़ करके, एफिडविट लिख करके, रफाइल के केस में माफी मांगा था, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ जूट उगलने के लिए, सुप्रीम कोट ने आप से कान पकड़वा करके माफी मंगवाय था, लिखित में माफी मंगवाय था और माफी मांगना पड़ा था, पहले तो याद करिए सुप्रीम कोर्ट में भी ये राहूल बाबा तयार नहीं थे माफी मांगने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने का नथिंग डूइंग, you have to apologize and that too in return through an affidavit affidavit देके माफी मांगनी पड़ी थी सुरत के निचली अदालत ने ये मौका राहूल गांधी को दिया था राहूल गांधी ने अपने arrogance के कारण माफी नहीं मांगी क्योंकि उनको कटे में नमक लगाना था OBC समाज के और आज उसी अपमान को दोहराने के लिए उसी insult को बढ़ाने के लिए OBC कम्यूनिटी के तरफ आज वो अपने परिवार के साथ कूच कर रहे हैं गुजरात की और जनता सब देख रही है राहूल गांधी आप ये press conference जरूर देख रहे होंगे मैं आप से सवाल पूछना चाहता हूँ वाई सच डिस्डेन हिंदुस्तान के OBC कम्यूनिटी के परती इस प्रकार का नफरत क्यूं है गांधी परिवार का वाई डूंट यू है फ़ेट इन इंडिन जुडीशियरी जब कोट ने ये फरमान सुनाया जब सूरत के निचली अदालत ने इस प्रकार का फरमान सुनाते हुए आपको दोशी करार दिया और आपको दंडित किया और अपील करने के लिए विंडो भी दिया आपको उसके बाद आप और आपके लोगों ने जिस प्रकार हिंदुस्तान के जुडीशियरी के उपर हमला किया ये अपने आप में चिंता का विशय है because you don't have any regard for the judiciary of India हमारा तीसरा सवाल है why such hatred for Indian democracy भारत के लोकतंतर के लिए इस प्रकार की वित्रिशना क्यों है आप याद करिए पहले जाके हिंदुस्तान से बाहर हिंदुस्तान को अपमानित करते हैं और अब जब OBC community को अपमानित करते हैं और OBC community को अपमानित करने के कारण कानून के अंतरगत वो डिस्क्वालिफाई हो जाते हैं look at the आप हिम्मत देखे Congress Party look at the audacity of the Congress Party foreign countries में उनके agents को fit कर रखा है कि यहां से वक्त अब जारी कराईए कि भारतवर्ष में democracy खत्रे में आ गया है this is nothing other than Indira is India, India is Indira movement राहूल is not India and India is not राहूल यह राहूल गांधी परियावाची शब्द है भारतवर्ष का और भारतवर्ष मतलब राहूल गांधी और गांधी परिवार यह नहीं है आप disqualify कानून के अंतरगत हुए हैं इसलिए आपके agent जाके दूसरे देशों में जो बयान दे रहे हैं या दिलवा रहे हैं और उसका समर्थन Congress Party भारतवर्ष कर रही है तो हम सवाल पूछते हैं वाय दिस डिस्डेन, दिस डिसलाइक फो इंडियन डिमोकरसी भारत के डिमोकरसी और लोकतंतर के खिलाफ इस प्रकार का वित्रिशना भाव क्यों है आपके मन में और अरोगेंस और एंटाइटलमेंट की चरम सीमा देखे उनके जो बहुत बड़े नेता हैं राज्यसवा में सांसद हैं बकाइदा प्रेस कॉन्फरेंस करके प्रमोत निवारी जी कहते हैं ये तो गांधी परिवार के लोग हैं ये राहुर गांधी है देश का कानून अलग होना चाहिए गांधी परिवार के लिए क्यों भया गांधी परिवार के लिए देश का कानून अलग क्यों होगा वाई शुड़ देर बी ए सेपरेट सी आर पी सी और आई पी सी पर दे गांधी फैमिली आप किस प्रकार का घमंड किस चरम तक अरोगनिस जा सकता है देखिए कि देश का एक नूतन कानून होना चाहिए एक अलग कानून होना चाहिए देशुड बी ए सेपरेट लौ जस्ट बिकॉस दे बिलॉंग टो गांधी फैमिली इसलिए जो राहू गांधी के साथ हुआ कोट में वो उचित नहीं है क्योंकि ये तो गांधी परिवार का है मतलब आप और हम हम सेकेंड काटेगरी के इंडियन्स हैं और ये गांधी परिवार के लोग यही हमारे सहनशाह और सहजादे हैं ये इस प्रकार की भावना से अब भारतवर्ष निजाद पा चुका है अब भारतवर्ष उसमें नहीं है और मैं अम्तीम प्रश्न जो आज कॉंग्रेस पार्टी से पूछना चाहता हूं और आप लोगों को भी सुचित करना चाहता हूं कि वंदुगन कॉंग्रेस के अंदर भी डबल स्टैंडर्ड्स है दो मानदंड है आप देखिए सन 1996 में कैश फॉर वोटिंग स्कैम के कारण ततकालीन प्रदानमंत्री पीवी नर्सी माराओ जी के ऊपर केश चला और लगभग 2000 में उन्हें हिंदुस्तान के एक निचली अदालत ने दोशी करार दिया और उन्हें तीन वर्ष कास जेल करार दिया कि तीन वर्ष के लिए ततकालीन प्रदानमंत्री पीवी नर्सी माराओ को जेल जाना पड़ेगा क्या एक दिन भी सोनिया गांधी या गांधी परिवार का कोई भी वेक्ती पीवी नर्सी रहा था या सड़क पर संगर्श करता हुआ नजर आया सड़क पर नौटंकी करता हुआ नजर आया सड़क पर हुर्दंग करता हुआ नजर आया अरे गांधी परिवार तो छोड़िये कांग्रेस का एक भी वेक्ति पीवी नर्सी महराव के साथ उस समय खड़ा नहीं था टक्के इनके नेता हैं डीके शिवकुमार के ऊपर नजाने कितने केस चल रहे हैं ब्रस्टाचार के केस चल रहे हैं EDCBI के केस चल रहे हैं आप मुझे बताईए ये ब्रस्टाचार और EDCBI के केस को लेकर राहुल बाबा प्रियंका जी और उनका पूरा कुनबा जो है वो तो स सुना प्रेस कॉन्फरेंस करके कि अरे डीके शिवकुमार जी के उपर जो हुआ उससे हिंदुस्तान का लोक्तंत समाप्त हो गया नहीं यह इसलिए नहीं कहा क्यूंकि डीके शिवकुमार ड़स नॉट बिलॉंग तुद गांधी क्लैन अगर गांधी परिवार में से किसी से पीडी ने पूछताच कर ली और अगर कोट ने उन्हें दोशी करार दिया तो है तौबा यह कैसे हो सकता है सहंशा और सहजादे इनको पकड़ लिया जाए यह नहीं हो सकता है क्यूंकि हम हिंदुस्तान से उपर हैं और उत्तर प्रदेश में अजै कुमार लल्लू आप तो OBC समाज के defamation के केस में सजापताव हैं उनको सजा दिया गया है ठीक उसी प्रकार अजै कुमार लल्लू ने भी defamation केस में उनके उपर केस चला था एक मंत्री के उपर उन्होंने अनर्गल बयान किया था उत्तर प्रदेश में पूरा विशय कोट में चला और अजै कुमार ल या अमरिका और इंग्लेंड में जाकर गुहार लगाते हुए या यह कहते हुए सुना कि हाय डेमोक्रसी कतम हो गई अजै कुमार लल्लू जेल जाए तो डेमोक्रसी ठीक है क्योंकि अजै कुमार लल्लू तो गांधी परिवार के नहीं है गांधी परिवार के किसी व्यक्त के ऊपर अगर कोट ने कोई टिपपनी कर दी और सजा उनको हो गया तो हाय तोबा मचा देना है और हुड़दं कर देना है मगर आज राहुल जी आप सुन लीजिए भारतिये जंता पार्टी स्पर्श ट्रूप से आपसे कहती है भारत के पिछडे वर्ग को आप टेकन फर ग्रांटेड नहीं ले सकते हैं आप उनके खिलाफ आपत्ति जनक शब्द का प्रयोग करेंगे उन्हें गाली देंगे उनका अपमान करेंगे और जब कोट इस पे टिपणी करेगी कानून अपना काम करेगा तो आप जाकर हैंगे यह होगा नहीं यह oudगा नहीं देश बदल चुका है देश आगे बढ़ चुका है आज हिंदूस्तान में एक ट्राइबल महिला जबसे पहली बार हिंदूस्तान की राष्ट्रपती वनी है कि आज हिंदूस्तान का प्रधान्मंत्री miał अभी सी समाज से आता है आज OBC सबाच से सरवाधीक लोग हमारे कैबिनेट में मौझूद है स्वभाविक रूप से ये दर्शाता है कि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास यह इस सरकार का मंत्र है, इस मंत्र को तोडने वाले को किसी प्रकार की रियायत नहीं दी जाएगी, सबको एक होकर चलना पड़ेगा, इतना ही कहके मैं अपने वक्तव्य को समाप्त करूँगा, इसी विशय पर कोई प्रश्न पूछना हो, तो जरूर पूछे पहें सबस्क्राइब धर जो तो तो यह इस तो जरूर निर्फटी यह पर पड़ेगा, इसाथ जरूदियों, वो गांधि प्रिवार के तरपाद के अखat कर रहे हैं, क्या हम सब सात हैं, यहां सब का साथ है? मुझे तो आश्चेरी होता है मौम ता बेने जीस